आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ ये देसी स्टाइल में बनने वाला कच्चे मसालों का बहुत ही मज़ेदार सा fish curry. इसे बनाना बहुत ही आसान है, तो चलिए बनाते हैं। तो इसके लिए हम ले लेंगे यहाँ पे लहसुन की कलियाँ। तो एक पूरा लहसुन ले लिया है मैंने और यहाँ पे दो midium size के प्याज थे जिसे मैंने बारीक चॉप कर लिया है। तो चलिए अब कुछ मसाले ऐड कर लेते हैं। तो इसमें एक चम्मच जाएगा साबुत जीरा, एक चम्मच जाएगा साबुत काली मिर्च और यहाँ पे मैंने दो चम्मच धनिया पाउडर इस्तेमाल किया है। साबुत धनिया इसलिए नहीं इस्तेमाल किया है क्योंकि जो मछली का मसाला होता है वो बहुत ही बारीक पीसा जाता है, इसलिए मैंने धनिया पाउडर का इस्तेमाल किया है। अब यहाँ पे ऐड करेंगे आधा चम्मच के करीब लाल मिर्च और आधा चम्मच ऐड करेंगे हल्दी और यहाँ पे मैंने डेढ़ चम्मच के करीब ऐड किया है कश्मीरी लाल मिर्च। ये तीखी कम होती है, कलर बहुत अच्छा आता है इससे। अब यहाँ पे नमक डाल करके थोड़ा सा पानी डाल करके इसे एक बार पीस लेंगे। अब एक बार पीसने के बाद यहाँ पे मैंने दो छोटा चम्मच के करीब डाला है पीला वाला सरसों। आप यहाँ पे काला सरसों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो लीजिए, ये बहुत ही बढ़िया सा हमारा पीस करके बारीक मसाला तैयार है। अब चलते हैं मछली की ओर। तो यहाँ पे ले लिया है मैंने रोहू मछली, इसे अच्छे से साफ़ कर लिया था मैंने। अब यहाँ पे जो मसाला लिया है ना, उसमें से हम दो से तीन चम्मच के करीब मसाले को इसमें ऐड कर देंगे, जो पीसा था हमने मसाला। अब इसे हम इस तरीके से मैरिनेट कर देंगे और चार से पाँच मिनट के लिए इसे इसी तरीके से ढक करके रख देंगे। अब यहाँ पे लेंगे एक आयरन का कढ़ाई। अगर आपके पास कढ़ाई नहीं है तो आप तवे में भी बना सकते हैं। और इसमें हम तेल ऐड करेंगे, तो मैंने यहाँ पे सरसों तेल ऐड किया है और मीडियम फ्लेम पे इस तरीके से मछलियों को ऐड कर देंगे। तो आपको लग रहा होगा यहाँ पे तेल बहुत ज़्यादा है, तो बिल्कुल भी डरिए मत, ये मछ-, मछली ज़्यादा तेल को अब्जॉर्ब नहीं करेगी और जो तेल बचेगा उससे हम gravy तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे मछलियों को मैंने अच्छे से फ्राई कर लिया है। तो एक बैच को फ्राई होने में तीन से चार मिनट लगते हैं और बहुत ही बढ़िया से ये आप इसका कलर देख सकते हैं कितना बढ़िया आया है। तो यही कारण होता है हमें आयरन के लोहे वाले कढ़ाई या फिर तवे का इस्तेमाल करना होता है। तो इसी तरीके से हम सारे मछलियों को फ्राई कर लेंगे। अब जो मछली से हमारा ऑयल बचा था ना, ये देखिए ये वही ऑयल है, इसमें मैंने और ऑयल ऐड नहीं किया है। ये दो चम्मच के करीब होगा। अब इसमें हम साबुत मेथी दाना ऐड कर देंगे और मेथी दाने को थोड़ा सा जलने देंगे। थोड़ा सा वो जल जाता है तो उसका टेस्ट अच्छा आ जाता है। तो यहाँ पे जो मसाले थे उन मसालों को हम ऐड कर देंगे और थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे। इसे अच्छे तरीके से मिला लेंगे। और यहाँ पे मैंने दो midium size के टमाटर लिए थे, इसे मैंने प्यूरी बना लिया है। आप यहाँ पे बारीक काट करके भी टमाटर को ऐड कर सकते हैं। तो अब इन मसालों को हमें तब तक भुनना है जब तक इसका बहुत ही बढ़िया सा टेक्सचर ना आ जाए। तो यहाँ पे मैंने मसालों के हिसाब से नमक ऐड कर दिया है। ध्यान रहे मसाले पीसते समय हमने नमक ऐड किया था। तो इसे ढक करके हम लो फ्लेम पे पकने देंगे। तो ये देखिए पाँच मिनट के बाद ये इसका टेक्सचर इस तरीके से हो गया है।
ऑयल अच्छे से सरफेस पे दिख रहा है। तो यही टेक्सचर हमें चाहिए होगा। आप इसका देख सकते हैं लोग कितना बढ़िया, कितना दानेदार हुआ है। तो इसी तरीके का टेक्सचर हमें चाहिए। तो अब हम इन मसालों को अच्छे से थोड़ा सा और भुनने देंगे दो मिनट के लिए ढक करके। ये देख सकते हैं अब हमारा मसाला बिल्कुल रेडी है। तो fish curry के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट टिप होता है कि हमारे मसाले जो हैं वो बहुत ही बढ़िया से भुनने चाहिए। तो अब हम यहाँ पे ऐड करेंगे जितना हमें gravy चाहिए उस हिसाब से पानी। तो यहाँ पे मैंने गर्म पानी इस्तेमाल किया है। अब इसे हाई फ्लेम पे हमें बॉईल होने देना है। तो पानी में हल्का सा बॉईल आने लगे तो मछलियों को ऐड कर दीजिए और फिर जब मछलियाँ ऐड करने के बाद फ्लेम को लो कर दीजिए और लो फ्लेम पे धनिया डाल करके हमें इसे बॉईल होने देना है। तो देखिए बहुत ही अच्छा सा बॉईल आने लगा है। तो लीजिए fish curry हमारी बन करके रेडी हो गई है। तो रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।